बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। अच्छा, मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं आपको एक्टिव एंड पैसिव वॉइस सिखाऊंगा। तो आज मैं थोड़ा ना आपको एक्टिव एंड पैसिव वॉइस के पहले रूल नंबर वन की तरफ सिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए सब आप लोग रेडी हो जाएं, अपने जो रूल्स हैं उनको लिखें और उनको याद करिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि एक्टिव एंड पैसिव वॉइस क्या होते हैं। देखें, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस में होता है कि एक्टिव क्या है, जिसमें सब्जेक्ट एक्टिव हो, और पैसिव वॉइस क्या है, जिसके अंदर सब्जेक्ट एक्टिव ना हो। अच्छा, मैंने आपको कहा था सब्जेक्ट क्या होता है। सब्जेक्ट मैं आपको पिछली क्लास में समझा चुका हूँ। सब्जेक्ट वो होता है जो काम करने वाला होता है, जो काम कर रहा हो उसको क्या कहते हैं हम, सब्जेक्ट कहते हैं। अब इसके अंदर मैं देखो आप सबको स्टूडेंट बता दूँ, इसको एक आपको एग्जाम्पल को पहले समझें अच्छी तरह से एक्टिव और पैसिव वॉइस के। इसके अंदर आप देखें, ये जो महाद है, महाद राइट्स आ लेटर। महाद क्या कर रहा है, महाद एक ख़त लिख रहा है, महाद ख़त लिखता है। तो इसमें जो ख़त लिखने वाला है वो कौन है, वो महाद है, यानी कि बाकायदा काम करने वाले का पता लग रहा है और वो जुमले के शुरू में है सब्जेक्ट। इस तरह से दूसरे में क्या लिखा हुआ है, a letter is written by Mahad, ख़त लिखा जाता है महाद के ज़रिए। ज़्यादा फोकियत किसको दी जा रही है, फोकस किसको किया जा रहा है, सेकंड वाले सेंटेंस में a letter is written by Mahad में लेटर को दिया जा रहा है। तो महाद को कहाँ लेके चले गए, आखिर में। जिसने काम किया था वो कहाँ चला गया, बिल्कुल जुमले के आखिर में चला गया। तो इसकी अहमियत को कम करना या उसको ना बताना चाह रहे हो आप, उस जुमले को हम पैसिव वॉइस कहते हैं। गौर सुन लीजिएगा। और जिस जुमले में जिसने काम किया है ना उसको आप बताना चाहते हो, उसके मुतालिक आप बाकायदा शुरू में ही बताना चाहते हैं, वो क्या कहलाएगा हमारा, एक्टिव वॉइस कहलाएगा। तो मैं फिर कह दूँ, पैसिव वॉइस क्या होता है, जिसके अंदर हम काम करने वाले को बता, काम करने वाले का नाम ना बताना चाहें या फिर उसकी अहमियत हम कम करना चाहें, वो हमारा क्या कहलाता है, पैसिव वॉइस कहलाता है। अब मैं आपको ना मेन रूल बताता हूँ, इसके फिक्स रूल। ये मैंने अपने तरफ से लिखा हुआ है फिक्स रूल, आप मेन रूल कह लें या जो भी कह लें, ये रूल से आपने हटना नहीं है, बस ये दिमाग में बिठा लें, किसी दिमाग के कोने पे इसको नोट कर, कर लीजिए। रजिस्टर में भी नोट करना है और अपने दिमाग में भी नोट करना है। क्या नोट करना है, फिक्स रूल में जब भी आप पैसिव वॉइस पढ़ेंगे तो आप याद रखिएगा सब्जेक्ट को चेंज कर देंगे ऑब्जेक्ट में। क्या कर देंगे, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में चेंज कर देंगे। यानी कि सब्जेक्ट कहाँ होता है, जुमले के स्टार्ट में होता है, सेंटेंस के स्टार्ट में होता है, वो कहाँ चला जाएगा, एंड में चला जाएगा। जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको बताया ना, महात कहाँ था, शुरू में था, अब कहाँ चला गया, आखिर में चला गया। इसी तरह से याद रखिएगा कि ऑब्जेक्ट जो होगा वो जुमले के शुरू में चला जाएगा। ठीक है, फॉर एग्जांपल लेटर कहाँ था, जुम, अच्छा ऑब्जेक्ट क्या होता है हमेशा याद रखो, थोड़ी आसानी के लिए ऑब्जेक्ट के हवाले से मैंने वीडियो बनाई है और मैं क्लास में समझा चुका हूँ, लेकिन दोबारा थोड़ा सुन लें आसानी के लिए।
आ लेटर जो लिखा हुआ है ना, ये ऑब्जेक्ट है। जुमले के जो भी आखिर में होगा ना, कुछ भी लिखा हुआ है, एनिमल का नाम लिखा है, लिविंग थिंग का नाम लिखा है, नॉन लिविंग थिंग का नाम लिखा है, किसी का भी नाम लिखा हुआ है, कोई चीज़ है, वो सब क्या हमारा जुमले की जो भी आखिर में होगा वो क्या कहलाएगा, ऑब्जेक्ट कहलाएगा। जिसमें यहाँ पे लेटर लिखा हुआ, उसके साथ याद रखो आर्टिकल भी लगाओ ना, ए एन द, या फिर कोई पोजेसिव लिखा हो, my uncle, your uncle, their uncle, कुछ भी लिखा हो, वो सब क्या कहलाएगा, ऑब्जेक्ट कहलाएगा। और वही अगर माई महाद, योर महाद, इस तरह से कुछ लिखा हो, वो सब्जेक्ट कहलाएगा। तो ये जो पोजेसिव होते हैं वो ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट के साथ साथ मूव करेंगे। जैसे आ लेटर, ये मूव करने का आ गया, आ लेटर जुमले के शुरू में आगे देखो, ये ऑब्जेक्ट को उठा के मैंने कहाँ डाल दिया, सब्जेक्ट में, और महाद जो सब्जेक्ट था कहाँ आ गया, वो ऑब्जेक्ट में आ गया। ये दो रूल याद हो गए। तीसरा बड़ा रूल है, याद रख लो, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि भाई देखो हर टेंसेस की एक फॉर्म होती है, तो तुम लोग याद रखो कि हमेशा पैसिव वॉइस की जो फॉर्म होती है वो कौन सी होती है, थर्ड होती है। कौन सी होती है, थर्ड। जैसे कम कैम कम, थर्ड हो गई, राइट्स का रिटर्न हो गई, तो ये राइट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो हमेशा पैसिव वॉइस में क्या होगी, थर्ड फॉर्म होगी। कभी भी जब भी पैसिव वॉइस आप कर रहे हैं और आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो ये जान लीजिए कि हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म होगी, वो थर्ड होगी। जैसा कि इसके रूल में आप देख सकते हैं, ऑलवेज यूज वर्ब की थर्ड फॉर्म, किसमें, पैसिव वॉइस में। अब आप मुझसे दोबारा पूछेंगे ना सर यहाँ क्या लगेगा, मैं हमेशा आपको जब भी पैसिव वॉइस बनवा रहा हूँ किसी भी किस्म का, कोई भी काइंड्स का, किसी भी रूल का, मैं यही कहूँगा वर्ब की हमेशा क्या लेकर आओगे तुम लोग, वर्ब की थर्ड फॉर्म। कभी भी, अच्छा वर्ब की थर्ड फॉर्म दी हुई भी होगी अगर एक्टिव के अंदर, तो पैसिव बनाते हुए भी थर्ड ही रहेगी, फर्स्ट दी हुई है तब भी थर्ड रहेगी, सेकंड दी हुई है तब भी थर्ड रहेगी, तो थर्ड ही आनी है, बस ये याद कर लें, कहीं कोने पे लिख लें अपने दिमाग के। और रूल नंबर फोर क्या है, हमेशा बाय का इस्तेमाल करना है। अब ये बाय का इस्तेमाल करना है, जो ऑब्जेक्ट लिखते हो ना उससे पहले लिख दिया करो, बस जुमले के आखिर से थोड़ा सा पहले ये याद कर लो, अभी थोड़ी प्रैक्टिस में समझ में आ जाएंगी बातें, ठीक है ना। तो इसकी मीनिंग बता दूं, महाद राइट्स आ लेटर, महाद ख़त लिखता है, ता है, a letter is written by Mahad, क्या लिखो, इसका मतलब क्या बनेगा, ख़त लिखा जाता है महाद के ज़रिए। इतना भी लिख सकते थे, a letter is written by Mahad को मैं ना लिखूं तो इसका मतलब क्या होगा, पैसिव वॉइस क्या बनेगा कि मैं महाद को शो नहीं करवाना चाह रहा। अगर बाय महाद लिखा हुआ है इसके अंदर, तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ मैं महाद की इंपॉर्टेंस को कम करना चाह रहा हूँ और इसके अंदर महाद की इंपॉर्टेंस को ज़्यादा करना चाह रहा हूँ। ये एक्टिव वॉइस हो गया और ये पैसिव वॉइस हो गया। मैं दोबारा कहूँ, एक्टिव वॉइस में क्या होगा, सब्जेक्ट की अहमियत को हम बढ़ा रहे होते हैं और जुमले के शुरू में लिख देते हैं काम करने वाले को। पैसिव वॉइस क्या हो गया, हमेशा जो काम करने वाला होता है उसको, उसकी अहमियत को हम कम कर रहे होते हैं और जुमले के वो आखिर में लिख देते हैं। अब ये याद रखें, मैं बार बार क्लास में पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को, और दोबारा ये लिख लें कहीं पर भी कि आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, मी होता है। आई कहाँ होगा, जुमले के शुरू में होगा। ऑब्जेक्ट कहाँ होता है, जुमले के आखिर में होता है। यानी कि कभी भी गुनाह ना कर लीजिएगा कि मी को जुमले के शुरू में लिख दें। कहाँ आएगा हमेशा मी, जुमले के आखिर में आएगा। इस तरह से यू का यू का जो है वो ऑब्जेक्ट क्या होगा? यू होता है, सेम रहता है। वी का क्या होता है? अस होता है। और ही का क्या होता है? हिम होता है। शी का क्या होता है? हर होता है। और दे का क्या होगा? ये देम होगा। और इट जो है वो बेजान चीज़ों के लिए लगता है, जानवरों के लिए लगता है, ठीक है ना। जैसे पेंसिल है उसके लिए मैं इट लगाऊंगा, बारिश हो रही है तो इट लगाऊंगा, तो उन चीज़ों के लिए भी क्या लगता है? इट लगता है। अच्छा, शी लड़कियों के लिए, औरतों के लिए, बच्चियों के लिए, यानी कि फ़ीमेल के लिए लगता है। ही किसके लिए लगता है? बूढ़े लोग हो गए, जवान हो गए, बच्चे हो गए, आदमियों बच्चों के लिए लगता है। दे किसके लिए लगता है? बहुत सारे लोगों के लिए लगता है, वो सब, ये सब, इन लोगों के लिए लगता है, ठीक है। आई आप जानते ही हैं कि मैं होता है, यू तुम होता है, वी हम होता है, ठीक है ना। इन सब के ऑब्जेक्ट भी आ गए। तो शी का ऑब्जेक्ट क्या होगा? हर होगा। ही का क्या होगा? हिम होगा। दे का क्या होगा? देम होगा। इट का it same रहता है। हु का मतलब कौन है और होम हो जाएगा इसका कैसे। तो ये आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है पैसिव वॉइस के अंदर। मैं पूछूंगा आपसे, जैसे लिखा होगा ना आई प्ले क्रिकेट, तो आई जुमले के शुरू में होगा, उसको एंड में जब लेकर जा रहा हूँ तो आई क्या हो जाएगा? जुमले के आखिर में जा रहा होगा, तो आई आई नहीं लिखेंगे बल्कि मी लिखेंगे। अगर ये बात मेरी समझ में नहीं आई तो मैं इसको दोबारा कहता हूँ कि जब आई सब्जेक्ट है उठकर आखिर में जुमले के जाएगा तो आई आई नहीं लिखा जाएगा बल्कि मी लिखा जाएगा। अब इसके अंदर ना रूल नंबर वन को समझें पहले आप। मैं आपको रूल करवाऊंगा, rule number one, rule number two, three, four, five, six, seven, eight, nine तक सारे रूल करवाऊंगा। और आपको इस वीडियो में एक फ़ायदा ये मैं कर दूंगा कि आपको टेंसेस के लिहाज से याद नहीं करवाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको टेंसेस नहीं आते होंगे। तो मैं सिर्फ आपको जो बातें बताऊँगा ना तो आपको बड़े आसानी से क्लियर हो जाएंगी। देखिए रूल नंबर वन में क्या याद कर लें आप लोग, जब भी सेंटेंस के अंदर ना वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, क्या कहा मैंने, जब भी स्टूडेंट सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो आपने इजाफा करना है। बोलें किस चीज़ का इजाफा नज़र आ रहा है आपको, इज़, एम या आर, इन तीनों में से किसी एक का इजाफा करना है। और आपको पता है इज़ लगता है सिंगुलर के लिए, और एम लगेगा किसके साथ, आई के साथ, और आर लगता है प्लरल के साथ। वो तो आप डिसाइड कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे इसके अंदर आई ड्राइव आ कार नज़र आ रहा है, अब ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, I drive a car, I drive a car, इस एग्जाम्पल को समझें। मैंने कहा था आ क्या है, आर्टिकल है, ये भी साथ उठेगा, तो ये ऑब्जेक्ट है जुमले के आखिर में, ये उठ के कहाँ आ गया, स्टार्ट में आ गया, आकार हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने कहा था हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म लगेगी, थर्ड, तो ड्राइव की थर्ड फॉर्म क्या होती है, ड्राइविंग होती है। अब देखें जो मैं कह रहा था, आई ये उठा और ये कहाँ पहुँच गया, बिल्कुल आखिर में पहुँच गया। तो आई किस में कन्वर्ट हो गया आते आते, इसने अपनी शक्ल चेंज कर ली। तो आई जो शुरू में क्या था, सब्जेक्ट था, आखिर में आते थे क्या हो गया, मी हो गया, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, मी होता है, और हमेशा ऑब्जेक्ट लिखते हैं आखिर में। अच्छा, और उसके पहले हमने क्या बोला था कि बाय का इजाफा कर लीजिएगा, तो क्या बना, I drive a car, a car is driven by me. तो क्या बना, आई ड्राइव अ कार, मैं गाड़ी चलाता हूँ, a car is driven by me, गाड़ी चलती है मेरे ज़रिए। अब गाड़ी की अहमियत को मैंने बढ़ा दिया, तो ये एक्टिव वॉइस हो गया और ये पैसिव वॉइस हो गया। आए एक और एग्जाम्पल देखते हैं।
They paint the house, वो सब बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे, पेंट करते हैं हाउस पर, घर पर, जो खाली घर होता है उसको हाउस कहते हैं और होम कहते हैं जिसके अंदर लोग रहते हैं। तो अब देखो दा आ गया, ये भी आर्टिकल होते हैं, ए एन और दा क्या होते हैं, आर्टिकल होते हैं। अब ये दा <coughs> सॉरी ये दा हाउस क्या होगा, जुमले के शुरू में आएगा, और ये याद रखो यहाँ पे टी स्मॉल में था, यहाँ क्या होगा कैपिटल में, तो बन गया दा हाउस। अच्छा एक हाउस है, दो हैं भाई, एक हाउस है, हाउसेस तो नहीं बोल रहा, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, इज लग जाएगा। और यहाँ पर भी मैं आपको इस दोबारा बताऊंगा, मैंने बताना, बताने से रह गया था। द हाउस इज, वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है, third form. The house is painted, देखो वही आया बाय। अब देखो ये जादू होगा, दे क्या है, सब्जेक्ट है, ये आया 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 और किस में चेंज हो गया आखिर में क्या, तो देम में हो गया। पिछली वाली अभी मैंने थोड़ी पहले दिखाया था ना, दे किस में चेंज होता है, देम में चेंज हो जाता है। अच्छा अब वापस गौर सुनना है मेरी बात को, मैंने कहा था rule number one, rule number में क्या होता है, इज का इजाफा करते हैं, एम का इजाफा करते हैं, आर का करते हैं। इसका इजाफा कब करेंगे, सिंगुलर में। बताओ आ कार, क्या एक गाड़ी है, तो आ कार के साथ क्या लगा देंगे, इज लगा देंगे। अच्छा एक बात याद रखना, सब्जेक्ट के फौरन बाद लगाना है। आ कार एक गाड़ी, ये फौरन आ गया सब्जेक्ट, यानी कि इज आ गया। यहाँ पे क्या हो गया, द हाउस, एक घर है, फौरन क्या ल-, क्या लगा देंगे हम, इज लगा देंगे। बाकी रूल देखो, द हाउस ऑब्जेक्ट था, सब्जेक्ट में आ गया, दे सब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट में आ गया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी पेंट, पेंटेड हो गई। और ये जो है ना इज, और ये वाला जो इज है, ये रूल नंबर वन से आया, ये जो रूल नंबर मैं सिखा रहा हूँ रूल नंबर वन यहाँ से आया। और ये जो चारों मैं जो रूल कह रहा हूँ वो कहाँ से आए, वो फिक्स रूल थे जो सबसे पहले शुरू में बताया था। आओ एक और समझते हैं ज़रा। रिपोर्टर्स राइट, अच्छा बहुत सारे रिपोर्टर हैं, ये ध्यान रखना, एस लगा हुआ है। रिपोर्टर्स राइट न्यूज़ रिपोर्ट्स, ठीक है। अब न्यूज़ रिपोर्ट्स जो है ना, वो न्यूज़ माने जो अखबारात वगैरह होते हैं उसकी रिपोर्ट्स बनाते हैं। अब देखो न्यूज़ रिपोर्ट्स कहाँ गया, ये उठा और जुमले के शुरू में आ गया, न्यूज़ रिपोर्ट्स हो गया। अच्छा बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं, एस लगा हुआ है। देखो इज नहीं लगा, अब क्या लगा देंगे हम, आर लगा देंगे। तो आर कब लगेगा, जब ज़्यादा चीज़ें होती हैं तो क्या लगा देते हैं, आर लगा देते हैं। न्यूज़ रिपोर्ट्स आर, बताओ राइट फर्स्ट फॉर्म क्या बनी, थर्ड फॉर्म रिटर्न हो गई, बाय का इजाफा किया और ये जो रिपोर्टर्स नज़र आ रहा है ये उड़ा और ये रिपोर्टर्स रिपोर्टर्स ही रहेगा, ये चेंज नहीं हो रहा क्योंकि तो नाम है, नाम चेंज नहीं हो रहे होते हैं। एक और समझ लेते हैं, शी डिलीवर्स द लेटर, वो, वो डिलीवर कर देती है, भिजवा देती है, भेज देती है क्या लेटर्स वगैरह को। अब द लेटर्स, द के आर्टिकल है, ये भी उठेगा। मैं बार बार कह रहा हूँ आर्टिकल अक्सर बच्चे छोड़ देते हैं, इसको उठाना साथ में। द लेटर्स कहाँ आ गया, जुमले के शुरू में आ गया, द लेटर्स आ गया। अच्छा एक तो नहीं है, बहुत सारे लेटर हैं, तो इज लगाऊंगा आर, ऑफ कोर्स आर लगा लिखा नजर आ रहा है, तो ये भी पहचान गए कि क्यों लगा हुआ है, क्योंकि एस लगा हुआ है यानी कि बहुत ज़्यादा लेटर्स हैं, तो इज़ तो नहीं लगेगा, तो इस वजह से इज़ एम आर में से मैंने क्या सेलेक्ट किया, मुझे तो अच्छा आर लग रहा है, नहीं भाई अच्छा लगने से नहीं उठाना, रूल के हिसाब से उठाना है। द लेटर्स आर, ठीक है, डिलीवर्स था सेकेंड फॉर्म, ये यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी, तो क्या लग गई, डिलीवर्ड हो गई, और बाय का इजाफा करके क्या हो गया, हर हो गया। तो इस रूल के अंदर मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, जब भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो इज़ एम आर लगेगा। दोबारा सुन लें, ड्राइव क्या थी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्या लगा, इज़. पेंट क्या थी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्या लग गया, इज़. यहाँ पे राइट क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्या लग गया, आर. इज़ एम आर में से सिलेक्ट करना है। यहाँ पे डिलीवर क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्या लग गया, आर लग गया, तो ठीक है ना। अच्छा, आई मेक आ केक, देखो मेक सब जानते हो, मेक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है बनाना, मैं केक बनाता हूँ, क्या बनेगा, देखो आ केक क्या आ गया, जुमले के शुरू में आ गया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी तो हमने इसका इसका इजाफा कर दिया, इसका इजाफा कर दिया, क्योंकि एक ही था केक, आ केक इज़। अच्छा, वर्ब की कौन सी फॉर्म लेता है हमेशा, पैसिव वॉइस थर्ड, तो मेक का क्या हो गया, मेड हो गया, बाय का इजाफा करा और ये आई उसी तरह से आकर किस में चेंज हो गया, मी में हो गया। आए एक और समझ लें, शायद पक्का हो जाए आप लोगों को, क्या समझ में आ रहा हो ना आ रहा हो कमेंट दे देना, या फिर क्लास में मुझे आप बता दीजिएगा, मैं इंशाअल्लाह ताला और कवर करा दूंगा। अभी तो मैं रूल नंबर वन समझा रहा हूँ, जिसमें मैं फिर फोकस कर लूँ, अपने कान खोल के सारे स्टूडेंट सुन लीजिए। क्या मैंने कहा, वर्ब की जब फर्स्ट फॉर्म होगी तो इज़ एम आर का इजाफा होगा। जब रूल नंबर टू पढ़ाऊंगा ना कि जब वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी तो क्या लगाएंगे, वॉज वर लगाएंगे। अभी मैं इसमें ये नहीं पढ़ा रहा, अभी मैं क्या पढ़ा रहा हूँ स्टूडेंट, अभी मैं पढ़ा रहा हूँ जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, जैसे गो होगा तो इज़ एम आर करेंगे, कम होगा इज़ एम आर करेंगे, ठीक है ना, प्ले होगा इज़ एम आर करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो इज़ एम आर लगेगा, बिठा लें दिमाग में। अब देखो एक और देख लो, मैं चांद देखता हूँ, आई सी आ मून, देखो आ मून कहाँ लग गया, जुमले के स्टार्ट में आ गया आ मून, ठीक है, एक मून है दो हैं, एक ही है भाई, तो क्या लग जाएगा, आर लगाऊं इज, ऑफ कोर्स इज लगेगा, आ मून इज। हाँ भाई, सी की थर्ड फॉर्म क्या होती है, सीन, और बाय का इजाफा करके आई आके वापस क्या हो गया, मी हो गया। चांद क्या बना, आई सी आ मून, मैं चांद देखता हूँ, a moon is seen by me, चांद देखा जाता है मेरे ज़रिए, यानी कि मैं अपनी अहमियत को कम करना चाहता हूँ इसके अंदर, तो मैंने बाय मी को कहाँ ले गया, आखिर में, तो ये क्या कहलाएगा, पैसिव वॉइस कहलाएगा जी। अब आपको मैं प्रेजेंट इंडेफिनिट जो हम पढ़ रहे हैं, यानी कि एक्टिव एंड पैसिव वॉइस का प्रेजेंट इंडेफिनिट, जिसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। तो अभी इसके अंदर मैं आपको नेगेटिव सेंटेंस बताता हूँ, इसमें नेगेटिव आ जाए तो क्या करना होगा। एक बड़ी आसान बात याद रख लें, क्या कहा, डू और डज नज़र आ रहे हैं आपको, पता होगा प्रेजेंट डेफिनेट में जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है ना तो क्या लगाते हैं, डू और डज लगाते हैं। देखें डू और डज के साथ हम क्या करते हैं, इज़ एम आर का इजाफा करते हैं। किसका इजाफा करते हैं, इज़ एम आर का, सॉरी इज़ एम आर का इजाफा नहीं करेंगे, डू और डज को हटाकर क्या कर देंगे हम, इज़ एम आर लगा देंगे। डू और डज को हटाकर हम किसके क्या लगा देंगे, हम इज़ एम आर लगा देंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखें ज़रा, अच्छा याद रखिएगा रूल सारे सेम रहेंगे, ठीक है। एक सेंटेंस है ही डज नॉट, देखिए नेगेटिव में क्या होता है, डज नॉट लगता है। He does not play cricket, वो क्रिकेट नहीं खेलता। अच्छा जी, अब देखें मेरी बात को सुनिएगा गौर से, डज नॉट को टेंशन ना लीजिएगा, क्या करते हैं बस इज़ लगा दें। अच्छा क्रिकेट क्या होता है, काउंटेबल नहीं, अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल चीज़ों के साथ क्या लगता है, इज़ लगता है। सिंगुलर चीज़ों के साथ क्या लगता है, इज़ लगता है। तो क्रिकेट के साथ आर तो नहीं लगा सकता था मैं, ना एम लगा सकता था। एम किसके साथ लगता है, आई के साथ, और आर लगता है किसके साथ, ज़्यादा चीज़ों के साथ। तो क्रिकेट के साथ क्या लगाऊंगा मैं, इज़ लगाऊंगा ना। तो डज और डू जैसे ही तुम देखो तो स्टूडेंट क्या लगाओ, डो, डज और डू देखते ही क्या लगा दो, इज़ एम आर का चेंज कर दो। तो फिलहाल क्रिकेट के साथ क्या लगा दोगे, इज़ लगा दोगे। क्रिकेट इज़ नॉट, वर्ब की फर्स्ट थर्ड फॉर्म आनी थी, मैंने कहा था हमेशा चाहे कुछ भी हो जाए थर्ड फॉर्म आनी है। प्ले का क्या हो जाएगा, प्लेड हो जाएगा, बाय का इजाफा वही हुआ। अच्छा ये देखो भाई, ही आया, ये उठ के कहाँ पहुँच गया, ही क्या हो गया, हिम हो गया। समझ में ही किस में आ गया, हिम में। उससे पहले क्या इजाफा करा हुआ है, बाय का करा हुआ है। तो इसमें क्या फोकस करना था आपने, डज और डू को हटा कर आपने इज़ लगा देना है या एम लगा देना है या आर। और आंसर में पैसिव वॉइस के डज और डू नहीं लगता, आंसर में डज और डू नहीं लगता। एक और देख लें, काम करें। I do not eat mangoes, ठीक है, I do not eat mangoes, तो क्या हो जाएगा, मैंगोज शुरू में आ गया। अच्छा ज़्यादा मैंगोज हैं तो डू को हटा कर क्या लगा दिया, आर लगा दिया। Mangoes are not eaten by me, देखें आई जो था किसमें चेंज हो गया, किसमें चला गया वो, मी में चला गया, ठीक है। एक और देख लें, she does not buy books, देखें बुक्स क्या है, सेंटेंस के शुरू में आ गया, बुक्स बहुत सारी हैं तो क्या लग गया, डज को देखते ही मैंने क्या लगा दिया, आर लगा दिया। तो बुक्स आर नॉट, नॉट ऐसे ही रहेगा याद रखिएगा। और बाय की थर्ड फॉर्म क्या हो गई, बॉट, बाय हर, क्यों हर आया, शी का क्या होता है याद है, शी का होता है हर, ही का हिम होता है, शी का हर होता है। तो ये पहुंचते पहुंचते किस में चेंज हो गया, हर में चेंज हो गया। अब आ जाए अब इंट्रोगेटिव की तरफ। अब इंट्रोगेटिव में क्या होगा स्टूडेंट, इंट्रोगेटिव में वही सेम रूल याद रखिएगा, डू और डज होगा तो क्या लगाएंगे, इज एम आर। अब इंट्रोगेटिव होता क्या, सवालिया को कहते हैं, यानी कि जो सवाल कर रहा हो। Does she write a novel, क्या वो नॉवेल लिखती है, तो डज कहाँ नज़र आ रहा है आपको, लिखा हुआ शी से पहले लिखा नज़र आ रहा होगा। जब भी she, he, she, it, I, we, you, they जो होते हैं सब्जेक्ट, उनसे पहले डज और डू लगा हुआ होगा ना, तो समझ जाएगा वो इंट्रोगेटिव होता है, ठीक है। नेगेटिव इंट्रोगेटिव की क्लास मैंने ली भी थी कुछ दिनों पहले, तो शायद आपको याद भी हो। तो डज बहरहाल कहाँ आके, जुमले के शुरू में आके, तो ये क्या कहलाएगा, नेगेटिव इंट्रोगेटिव कहलाएगा। और डज और डू को हटाकर मैंने अभी आपको क्या कहा था, क्या लगता है, इज। तो यहाँ पर भी जैसे नेगेटिव का रूल था, इंट्रोगेटिव का भी रूल सेम रहेगा। जो नेगेटिव का रूल था जिसमें डू और डज हटा के इज एम आर लगाते थे, तो यहाँ पर भी डज और डू को हटाकर इज एम आर लगाएंगे। तो बहरहाल देखें डज को हटा के क्या लगा दिया, डज को हटाकर हमने लगा दिया इज़ लगा दिया। डज की जगह लग गया इज़। अब आप आगे रूल को याद रखें, बताएं आ नॉवेल नज़र आ रहा है आपको लिखा हुआ, कहाँ गया? जुमले के शुरू में आ गया। नॉवेल के बाद इज़ लगाना होता है, वो पहले लगा चुके हैं क्योंकि इंट्रोगेटिव जुमला है। राइट की थर्ड फॉर्म क्या हो गई? रिटर्न हो गई। और बाय का इजाफा करके देखें क्या हुआ, शी का देखें, शी कहाँ पहुँच गया आखिर में, ये हर हो गया। क्वेश्चन मार्क आप लगा लिया करें। एक और देख लें, डू यू ईट ऑरेंजेस, देखें फिर मैंने कहा डू चेंज होगा किसमें, इज़ एम आर में। तो ऑरेंजेस बहुत ज़्यादा हैं तो ऑरेंजेस के लिए मैं इज़ नहीं लगाऊंगा, आर लगाऊंगा। तो यहाँ पे क्या गया, आर आ गया, क्योंकि ऑरेंजेस जुमले के आखिर में था, उठ के कहाँ आ गया, जुमले के शुरू में आ गया, स्टार्ट में आ गया। जब ऑरेंजेस आया तो मैंने इज़ नहीं लगाना बल्कि क्या लगाना है, आर लगाना है। तो आर ऑरेंजेस। अच्छा, ईट की थर्ड फॉर्म क्या हो गई, ईटन हो गई, जो हम वादा पहले ही ले चुके हैं आपसे कि हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है पैसिव वाइज में। और बाय का इजाफा करके क्या हुआ कि ये जो आपको यू नज़र आ रहा है वो जुमले के कहाँ चला गया, बिल्कुल लास्ट में आ गया। तो ये क्या हो गया, यू हो गया। अच्छा जी, आगे बात समझ में, डू और डज, फिर मैं कहूँगा कि क्या करना है आप लोगों ने, डू और डज हटा के इज एम आर लगाना है। अच्छा एक चीज़ और समझ लें, डब्ल्यू एच वाले आ जाए ना, इसकी मैं प्रैक्टिस अगली वीडियो बना के बताऊंगा, लेकिन अभी थोड़ा सा आप समझ लें कि जब भी डब्ल्यू एच वाले आए ना, परेशान ना होना। वाई लिखा नजर आ रहा है, वाई की जगह वैन लिखा हुआ हो, वेयर लिखा हुआ हो, वॉट लिखा हुआ हो, ये जो भी आपको डब्ल्यू एच वाले जुमले लिखे हो तो जहाँ शुरू में लिख कर देगा हमेशा, क्योंकि ये तो सवाल इंट्रोगेटिव बनाने के लिए इस्तेमाल होता है ना भाई, तो जुमले के कहाँ होगा हमेशा, शुरू में होगा। तो जहाँ शुरू में पड़ा हुआ हो ना, तो जब पैसिव वाइज आप बना रहे हो तो इसको बस शुरू में लगा के छोड़ दीजिएगा, सो जाएगा, इसको बोले सो जाओ। वाई लिखा हुआ नजर आ रहा है, वाई बिल्कुल एज इट इज़ लिखें और अब इसको भूल जाएं, जैसा कि वीडियो में से मैं इसको गायब कर देता हूँ, ये हो गया गायब। अब जुमला क्या हो गया, सादा हो गया। डस ही प्ले क्रिकेट, तो बताएं डस की जगह क्या वादा किया था आप लोगों ने, क्या लगाएंगे, इज़ लगाएंगे। क्यों, क्रिकेट एक सिंगुलर चीज़ है, अनकाउंटेबल चीज़ है, क्या लगा दिया, इज़ लगा दिया। तो इज़ का आई स्मॉल भी रखिएगा, ठीक है ना, इज़ क्रिकेट. और आपने वादा किया हुआ है प्ले का क्या लगाएंगे, प्लेड लगाएंगे, बाय का इजाफा किया और ही का ऑब्जेक्ट क्या होता है, हिम होता है, क्वेश्चन मार्क। तो पूरा देखें आप, वाई को हमने क्या करा था, टेंशन नहीं लेनी थी, वाई हो, वेयर हो, वेन हो, वॉट हो, कुछ भी हो, इसको लगा के बस ऐसे ही छोड़ना है और बाकी आपने इसको इतना ले लेना है और इसको इस हिसाब से डस से लेके इस करा और इसको पूरा सॉल्व कर दीजिएगा। तो डब्ल्यू एच वाले को फिर मैं कह दूँ, उसको छेड़ना नहीं है, उसको एज इट इज़ शुरू में ही होगा, उसको शुरू में ही रख के छोड़ दीजिएगा, भूल जाएगा। शुरू में रख कर लिख कर भूल जाइएगा और जैसे आपको मैंने रूल बताया बनाने को वैसे बताते रहिए, बनाते रहिएगा। अच्छा जी, अब ज़रा हु को थोड़ा समझ लेते हैं, वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं दे रहा, लेकिन मैं अगली वीडियो में एग्जाम्पल इस सारी चीज़ों की दे दूंगा। अच्छा, डब्ल्यू एच ओ हु का थोड़ा सा अलग है, हु के लिए एक बस याद कर लें, ज़्यादा लंबी नहीं करते बात को। हु को क्या करिएगा, हु को बाय होम कर दीजिएगा, हु को क्या कर दीजिएगा, बाय होम कर दीजिएगा। फिर कह रहा हूँ बाय वो जो एंड में लगता था ना, एंड में वो देखो आंसर में कहीं मैं, मैंने बाय नज़र आ रहा है? नहीं आ रहा है ना? ये बाय कहाँ आ गया भाई? बाय कहाँ आ गया? शुरू में आ गया है। और हु की जगह क्या हो जाता है? होम हो जाता है। स्टार्ट में मैंने बताया था वीडियो के कि हु किसमें चेंज हो जाता है? होम में हो जाता है। हु का मतलब कौन और होम का मतलब किस, किसे। तो मैं फिर कह दूँ, जब हु आए तो क्या करेंगे? जुमले के शुरू में ही क्या करोगे आप लोग? बाय होम लिख देना। बस इसको लगा के फिर क्या करोगे? भूल जाओ। अच्छा जी, अब आओ english, टीच english. टीच तो क्या है? काम करने वाली चीज़ है टीच, पढ़ाना, ये वर्ब है। english क्या हुआ? ऑब्जेक्ट। english कहाँ आ गया? जुमले के शुरू में आया। अब जुमले के शुरू में आया तो english के साथ इज़ लगाऊं या एम या are? Of course English एक अनकाउंटेबल है और एक चीज़ का नाम है, सिंगुलर चीज़ है, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा? इज़ लगेगा। और ये हमेशा इंट्रोगेटिव में बनेगा, सवालिया में। Is M R object से पहले लिखा जाएगा। दूसरे अल्फाज में यूँ कह सकता हूँ, जो बाय होम लिखोगे ना उसके फ़ौरन बाद is M R का इजाफा करना और फिर ऑब्जेक्ट लिख देना। फॉर्मूला क्या बना? जब हु का टेंस सेंटेंस तुम कर रहे होगे तो बाय। अच्छा सुने गौर से, हु के मुतालिक क्या होगा कि हु टीचेस english लिखा हुआ है, बहुत गौर सुनिएगा, हु को चेंज कर देंगे बाय होम में, बस ये दिमाग में रख लें आप लोग। वैसे तो हु का हु भी रह सकता है और बाय जो ना आखिर में चला जाएगा जो रूल होता है, लेकिन फ़िलहाल अभी आप अपना इसमें समझें इस लेक्चर में कि हु क्या हो जाएगा, बाय होम हो जाएगा। ये वही बाय जो आखिर में आता था, ठीक है। हु ख़त्म किस में आ गया? बाय होम में। ये हु किस में आ गया? बाय होम में। हु किस में आ गया? बाय होम में। ये तो आपने याद कर लिया। अच्छा जी, टीच is English, इसमें टीच क्या है? पढ़ाना, और सब काम क्या हो रहा है इसमें? टीच पढ़ाना हो रहा है, तो ये वर्ब कहलाएगा ना, तो ये वर्ब तो नहीं लिखना अभी, पहले क्या लिखना होता है? ऑब्जेक्ट। ये ऑब्जेक्ट उठकर शुरू में आगे जो सब्जेक्ट बन जाता है तो english शुरू में आ जाएगा। अच्छा, बाय होम के फ़ौरन बाद आपने is M R का इजाफा करना होता है। क्या कहा? बाय होम के बाद is M R का इजाफा करना होता है, सिलेक्ट करना होता है कि इज़ लगाऊं या एम लगाऊं या आर. english के साथ एम तो नहीं लगेगा, english एक है तो आर भी नहीं लगेगा, तो क्या लगेगा? इज़। तो क्या बन जाए? Is English. और टीचेस की थर्ड फॉर्म क्या होती है? टीच्ड होती है, ईडी लग जाता है, लेकिन अमेरिकन सेंट में क्या कहा जाता है? टॉट भी कह सकते हैं। तो आप टीच्ड लिख दें या टॉट लिख दें, आपकी मर्जी, क्वेश्चन मार्क लगा दीजिएगा। नेक्स्ट देखें, हु क्या आया? बाय होम। अच्छा जी, this gift एक गिफ्ट है, this gift क्या आ गया? शुरू में एक गिफ्ट है, तो क्या लगा दिया मैंने उससे पहले? इज़ लगा दिया, ठीक है। एम नहीं लगाऊंगा ना आर लगाऊंगा, एम इसलिए नहीं लगाऊंगा क्योंकि एम लगता है आई के साथ और आर लगता है प्लरल के साथ, ज़्यादा चीज़ों के साथ। सेंड की थर्ड फॉर्म क्या होती है? सेंट होती है, जब काम हो जाता है टी लग जाता है, क्वेश्चन मार्क आ गया। थर्ड में देखें, हु बीट हिम, हु क्या हो गया? बाय होम हो गया। हिम क्या होता है? हिम का सब्जेक्ट क्या होगा? ही हो गया। ही आगे सिंगुलर, तो क्या लग गया? Is. Is he, beat की थर्ड फॉर्म बीटन हो गई, ठीक है। तो ये जो आज के लेक्चर था, इसके अंदर मैंने आपको प्रेजेंट डेफिनेट पढ़ाया और इसके अंदर प्रेजेंट डेफिनेट मैंने एक बड़ी अहम बात बताई है कि अगर जुमले में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो is M R का इजाफा करना, इंट्रोगेटिव नेगेटिव होगा, डू और डज होगा तो क्या करोगे? उसके डू और डज को हटा दोगे। आंसर में डू और डज लिखना गुनाह है, मत लिखना, उसकी जगह क्या डालोगे? Is M R select करोगे। तो याद रखें, और अगर कोई चीज़ रह गई तो मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा, इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं। अल्लाह हाफिज़।